नमस्कार, आप देख रहे हैं darsh news और मैं हूं यति आपके साथ। बड़ी खबर बता दें, राजधानी पटना से सामने आ रही है, जहां आज कंप्यूटर टीचर्स ने BJP दफ्तर के बाहर जोरदार विरोध प्रदर्शन किया है। आप तस्वीरों में देख सकते हैं कि किस प्रकार में बड़ी संख्या में कंप्यूटर टीचर्स जो है वो आज BJP के कार्यालय पहुंचे और वहां पर विरोध प्रदर्शन करते दिखाई दिए। बता दें कि अपनी मांगों को लेकर भारी संख्या में आईटीसी इंस्ट्रक्टर CM आवास के बाहर प्रदर्शन करने लगे, जिसके बाद पुलिस ने हल्का बल प्रयोग करते हुए इन टीचरों को खदेड़ दिया, जिसके बाद प्रदर्शनकारी BJP ऑफिस के बाहर प्रदर्शन पर आमद हो गए। वहीं Computer Teachers का कहना है कि हमारा पांच साल के लिए अलग-अलग एजेंसियों द्वारा स्कूलों में बहाली किया गया था, लेकिन सिर्फ छह महीने बाद ही उनको स्कूलों से निकाला जा रहा है और वेतन भी नहीं मिल रहा है। तो इस पूरे मामले पर आज Computer Teachers जो है वो विरोध प्रदर्शन करते दिखाई दिए। Computer Teachers का ये भी कहना है कि अगर उनकी बात सरकार ने नहीं सुनी और मांगों को पूरा नहीं किया गया तो उनकी लड़ाई आर पार की होगी। तो साफ तौर पर सरकार को कंप्यूटर टीचर्स ने खुली चुनौती भी दे दी है। उनका साफ कहना है कि अगर सरकार उनकी मांगों को पूरा नहीं करता, उनकी बातों को नहीं सुनता, तो अब वो आर पार की लड़ाई करेंगे। विरोध प्रदर्शन के दौरान आर ब्लॉक के पास आंदोलन में कई अभ्यर्थियों को चोटें भी आई हैं, जिसमें नवीन और मिथिलेश नाम के दो शख्स के साथ कई और लोगों के घायल होने की बात सामने आ रही है। बता दें कि भाजपा कार्यालय के पास अभ्यर्थी प्रदर्शन कर रहे हैं। मालूम हो कि कई स्कूलों में कार्यरत Computer Teacher से शिक्षा विभाग ने सेवा लेने के लिए मना कर दिया है। बताते चले कि बिहार शिक्षक भर्ती के पहले चरण में करीब 6000 से ज्यादा कंप्यूटर्स शिक्षक उच्च माध्यमिक विद्यालयों में योगदान कर चुके हैं। वहीं शिक्षक भर्ती के दूसरे चरण में भी सैकड़ों कंप्यूटर्स शिक्षकों ने स्कूलों में अपना योगदान दिया था, जिसके बाद तमाम एजेंसियों के जरिए स्कूलों को उपलब्ध कराए गए इन कंप्यूटर्स टीचर से काम न लेने का निर्णय ले लिया गया है, जिसके विरोध में आज सभी अभ्यर्थी जो हैं और जो भी कंप्यूटर्स टीचर्स हैं वो विरोध प्रदर्शन करते दिखाई दे रहे हैं और सरकार को खुली चुनौती भी दे दी है। साफ तौर पर कह दिया है कि अगर सरकार ने उनकी बातों को नहीं सुना और उनकी जो मांगे हैं उनको पूरा नहीं किया तो अब वो आर पार की लड़ाई करेंगे। darsh news में फिलहाल के लिए इतना ही। बिहार, झारखंड और देश दुनिया की तमाम खबरों को देखते रहने के लिए बने रहें darsh news के साथ। धन्यवाद।